AYODHYA में nirmohi akhara ने बुलाई बैठक। आपको बता दें कि ये पंचों की बैठक बुलाई गई है। तो AYODHYA से बड़ी खबर आपको हम दे रहे हैं। AYODHYA में nirmohi akhara ने बुलाई पंचों की बैठक। RAMJANAMBHUMI तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के गठन के बाद ये बैठक बुलाई गई है। AYODHYA में ग्यारह बजे से ये पंचों की बैठक शुरू होगी। nirmohi akhara के सरपंच राजा रामचंद्र आचार्य AYODHYA पहुंचे हैं। नवगठित ट्रस्ट nirmohi akhara सदस्यों को लेकर मंथन यहां पर किया जाएगा। उन्नीस फरवरी को होने वाली बैठक के पहले ये मंथन किया जाना है। तो nirmohi akhara के महंत दिनेंद्र दास को इसमें शामिल किया गया है। ट्रस्ट गठन से नाराज है सरपंच। तो nirmohi akhara के कई सदस्यों को शामिल किए जाने का प्रस्ताव हुआ था। पहले भी पंचों की बैठक हो चुकी है, तो आज भी इन पंचों की बैठक में सबकी निगाहें जो है वो टिकी हुई हैं कि क्या कुछ यहाँ पर रहता है, क्योंकि जिस तरह से ट्रस्ट का गठन हुआ है उसके बाद से लगातार जो कयास विवाद को लेकर लगाए जा रहे थे वो विवाद यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो AYODHYA में ग्यारह बजे पंचों की जो बैठक है वो शुरू हो गई। nirmohi akhara के सरपंच राजा रामचंद्र आचार्य AYODHYA पहुंच चुके हैं इस बैठक में शामिल होने के लिए। तो यहाँ पर नवगठित ट्रस्ट को लेकर जो है मंथन किया जाएगा। तो उन्नीस फरवरी को होने वाली बैठक के पहले ये मंथन होगा। nirmohi akhara के महंत दिनेंद्र दास को शामिल इसमें किया गया है। ट्रस्ट गठन से जो सरपंच है वो नाराज है। तो nirmohi akhara के कई सदस्यों को शामिल किए जाने का प्रस्ताव हुआ था, लेकिन जिस तरह से उनको ट्रस्ट में जगह नहीं मिली उसके चलते ये नाराजगी। तो पहले भी पंचों की बैठक हो चुकी है और आज जो होने वाली इस बैठक पर फिर सबकी निगाहें हैं। तो AYODHYA में निर्मोही अखाड़े के पंचों की बैठक होने जा रही है। ग्यारह बजे इसका जो वक्त है वो रखा गया है। तो AYODHYA में बैठक का आयोजन किया गया। तो nirmohi akhara के सरपंच राजा रामचंद्र AYODHYA जो है वो पहुंच चुके हैं बैठक में शामिल होने के लिए, जहां पर नवगठित ट्रस्ट nirmohi akhara को लेकर जो है उनके सदस्यों को लेकर मंथन किया जाएगा। तो nirmohi akhara के महंत दिनेंद्र दास को इस ट्रस्ट में शामिल किया गया। संवाददाता सत्यप्रकाश फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़ गए हैं। सत्यप्रकाश, माना जा रहा था कि इस ट्रस्ट के गठन के बाद Ram Mandir का जो रास्ता है बनने का वो साफ हो जाएगा, लेकिन जिस तरह की अटकलें पहले से ही लगाई जा रही थी कि ट्रस्ट के नाम सामने आने के बाद कहीं ना कहीं विवाद देखने को मिलेगा, और शायद यही वजह है कि बैठकों का दौर लगातार जो है वो देखने को मिल रहा है और अब ये पंचों की बैठक एक बार फिर से।
जी हाँ, बिल्कुल। जिस प्रकार से Ram Mandir Trust का गठन हुआ, उसमें nirmohi akhara को प्रमुखता दी गई, उनको एक स्थान दिया गया, तो कहीं ना कहीं अब इसको लेकर एक पंचों मंथन करने जा रहे हैं, क्योंकि पूर्व में ही इसके पहले भी इन्होंने एक बैठक की थी। आज ट्रस्ट गठन के बाद उन्नीस फरवरी को बैठक होने वाली है। उन बैठक में कई प्रस्ताव nirmohi akhara अपनी तरफ से रखेगा, इसको लेकर ये पंचों की बैठक बुलाई गई है। अभी लगभग में यहाँ पे कई पंच पहुंचने ही वाले हैं, उसके बाद यह बैठक चालू होगी। लगभग ग्यारह बजे से यह बैठक है। बहुत अहम माना जा रहा है ये बैठक, क्योंकि इस बैठक में सरपंच कई निर्णय लेंगे कि ट्रस्ट को क्या क्या और शामिल किया जाना है। ट्रस्ट को लेकर और भी कई बातें सामने आ रही हैं कि जिस प्रकार से ट्रस्ट में ट्रस्ट में nirmohi akhara के और भी लोग सदस्यों को जोड़ा जाना था, लेकिन सिर्फ एक लोगों को रखा गया, इसको लेकर एक चर्चा की जाएगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सत्यप्रकाश जुड़ने के लिए, जानकारी देने के लिए।